नमस्कार मैं जीशान जाविद आप देख रहे हैं न्यूस नेटवर्ग तुड़े टेक्टर ट्राली पलटने से 22 साल के युवक की हुई मौत सुनौरी ठाना मैधर का है मामला परिजनों का आरोप है अवैद रूप से हमारे यहां से रोज कई टेक्टर और ट्रेक में बालू निकाली जा रहे हैं उसी दौरान टेक्टर टाली जब घाट से जा रहे हैं पलट गई पलटने की वज़े से 22 साल के युवक ट्राली के नीचे दब लिया था गंभीर रूप से उठायल था पहले मैयर बाद में लिवाने संजय गांदी अस्पताल लायागा उप्चार्ट के लिए जहां बीती हाँ पुस्टी अवैद बालू भरकर लोट रही टेक्टर ट्राली पल्टी युवक ट्राली में दबने से गंभीर रूप से गायल संजय गांदी अस्पताल में हुई युवक की मौत मैयर थाना अंतरकत सुनौरी गाउं का है मामला हम आपको बता दें शिवम कोल पिता शंकर कोल हुमर बाइस साल सुनौरी थाना मैयर के रहने वाले थे घर के आर्थिक हालाद बहतर नहीं थे मजदूरी करके दो वक्त की रोटी का इंतजाम करते थे इस समय नदी में बालू निकालने का काम तेजी से किया जा रहा है फिरवा वैद है या अवैद यह तेंग करना काम प्रसासन का है हमारा नहीं परिजनों का साफ तोर से कहना है अवैद रूप से बालू हमारे हां से निकाली जाती है कल भी कुछ यही काम हो रहा था नदी के किनारे हमारे गाउं सौनौरी में सासन अपने इस तर पर कारवाई करेगा जो भी उचित होगी लेकिन सवाल बड़ा है उनका क्या जिनों ने अपने 22 साल के लड़के को खो दिया कमाने खाने वाले लड़के को जिसकी वज़ा से घर में दो वक्त की रोटी का इंतजाम होता था उसकी भरपाई कैसे होगी बड़ा सवाल यही है फिलाल अस्पताल की पुलिस चौकी में प्रेकरन पंजीबत करके वो स्मार्टम की कारवाई की जा रही थी शुनिये सीवम की माँ और गाउं वाले सीवम की मौत को लेकर क्या कुछ बता रहे हैं तो गया सुनमारी के सांध के टेक टरम से आलत रही तो खुलाट गई तो लड़का दब गया है कहां गए थे तब हने नदी में तो नमारी के नदी में क्या ना में आपका आपकी कौन तो है मेरा लाड़का है हां उनकी कैसे मौत लिए अवायद खनेच की बालू थी नदी में जो निगलती है वहां भराने ले गए थे लोग इनको वहां से लोड करके आ रहे थे उसी बीच रस्ते में टेक्टर पलट गया है और उसी टेक्टर के टाली में और दब गया है इसकी शिकायत आप लोगों ने कहां कहां ती हाना में ती जो अंतरगर सुनवारी थाना आता है वहें के शिकायत बज़गा है कितने तारीक की बात है कल कर नहीं एक्सिडेंट जब हुआ है कल साम को चार गो यहां कब लाए यहां कल यहां कल ही आपका नाम निखलेश पटेर ताजातारीन खबरों के लिए न्यूज नेटवर्क टुडे से जुड़े रहिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाईए और देखते रहिए न्यूज नेटवर्क टुडे